दोस्तों, जून और जुलाई का महीना ऐसा रहता है, जिसमें हमें सोचना पड़ता है कि कौन से फूलों वाले पौधे लगाये जाए, तो इस वीडियो में मैं आपको वे सभी पौधे दिखाऊंगा, जो इतनी ज्यादा गर्मी में भी आसानी से ग्रो हो जाते हैं. सबसे पहले नंबर पर जो हमारे पास पौधा है, वह विनका या सदाबहार का है, इसको आप बीज से लगा सकते हैं और कटिंग से भी लगा सकते हैं. दोस्तों, जो विनका का पौधा रहता है, इसको फुल सनलाइट पसंद है, यह एक पर्मानेंट प्लांट है, वही सर्दी में थोड़ी सी ग्रोथ इसकी स्लो जरूर हो जाती है, पर फरवरी के महीने में आते ही इसकी ग्रोथ एकदम से ठीक होने लगती है, बरसात में इसक थोड़ी केर की जरूरत पड़ती है, क्योंकि काफी बार बारिश का पानी जमा होने के कारण यह प्लांट खराब हो जाता है, और दोस्तों, हमारा जो अगला प्लांट है, वह हैं चांदनी या क्रेप जैसमीन का, दोस्तों, इसमें सफेद रंग के फूल आते हैं, इसके फ प्लांट है, इसका नाम है अपराजिता, इसमें भी बहुत सारे रंगों के फूल आते हैं, इस पौधे में आपको ब्लू, पिंक, वाइट, बहुत सारे कलर आप्शन मिल जाएंगे, इनके फूल, सिंगल पेटल और डबल पेटल आते हैं, आठ इंच के गमले में इनको हम लगा सकते हैं, ये एक तरह की बेल हैं, तो इसके साथ सपोर्ट वगेरा देने के साथ ये और ज्यादा अच्छे से बढ़ेगी, इसको सीट से बहुत ही आसानी से लगाया जा सकता है, आप इसकी पौध नर्सरी से भी लेकर लगा सकते हैं, बहुत ही सस्ते में आपको मिल जाएगी, लगभग 20 से 25 रुपे में आपको एक पौधा इसका मिल जाता है, दोस्तों, हमारा जो अगला प्लांट है, इसका नाम है, गंधराज या गाडेनिया, इसके फूल सफेद रंग के आते हैं, और मेरा भी ये एक तरह का फेवरिट प्लांट है, और इसमें दोस्तो मौर्निंग ग्लोरी का, इसमें नीले, बैंगनी, गुलाबी और सफेद रंगों के खूबसूरत फूल खिलते हैं, मौर्निंग ग्लोरी को ऐसे स्थान पर लगाए, जहां दिन भर की धूप मिलती रहे, मौर्निंग ग्लोरी के पौधे को अच्छी ड्रेनेज वाली मिट्ट काफी पसंद है, इसलिए ऐसी मिट्टी तयार करें, जिसमें पानी ज्यादा देर तक होल्डना हो, मौर्निंग ग्लोरी को बीज से ग्रो करना चाहते हैं, तो इसके बीज मार्च अप्रेल तक लगा ले, अभी बीज लगाने का टाइम खत्म हो गया है, तो आप इसकी गमले में लगाना चाहते हैं, तो कम से कम 12-14 इंच के गमले में लगाए, ये एक तरह का पर्मानेंट प्लांट है, इसके फूल गुच्छों में और काफी अच्छी खुश्बू वाले होते हैं, और दोस्तों, हमारा अगला प्लांट है, पैसी फ्लोरा या कृष्न कमल का, इसको राखी बैल भी बोला जाता है, दोस्तों, इसके फूल बहुत ज्यादा यूनिक होते हैं, ये एक तरह की बेल होती है, इसलिए इसको सपोर्ट देना बहुत जरूरी है, और दोस्तों, हमारा अगला प्लांट है, क्लेमेटिस वाइन, इसको ज्यादा तर गेट, बालक इसके पूर्टुला का या गुड़हल का इसमें दोस्तों आपको बहुत सारे रंग मिल जाते हैं और गर्मियों में ये बहुत अच्छे से फूल देता हैं अगर आप इसे लगाना चाहते हैं तो आप 12 इंच के गमले में इसको बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं और अगर पूर्टुला का या मौसरोज का ये एक पर्मानेंट प्लांट है इसके फूल सूरज निकलने के बाद खिलते हैं और शाम होने तक मूर्जा जाते हैं इस पौधे की सबसे बढ़िया खासियत ये है कि इसमें हर रोज 10 से 20 फूल खिलते मिल जाएंगे इस प्लांट को सीड् और कटिंग से बहुत ही इसली ग्रो कर सकते हैं ये प्लांट आपको बहुत सारे कलर में मिल जाएंगे अगर बात करें इसकी प्राइस की तो ये 10 से 20 रुपे में मिल जाते हैं उमीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी मैंने आपको वे सभी पौधे बताएं हैं जो अभी आप लगा सकते हैं कमेंट में बताईएगा आपको इन में से कौन सा पौधा सबसे बढ़िया लगा और चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें